नमस्कार दोस्तों, GL Master यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों बात करेंगे KCC T10 Elite Championship जो ALH versus TYR के बीच match है, तो रात साढ़े दस बजे इसका डेडलाइन है। तो दोस्तों इधर से ये t10 match दोनों टीमों का अगर तुलना किया जाए तो TYR बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है ALH के सामने। तो ALH का तीन से चार ऐसे प्लेयर है जिसको आप लोग पिक करके जा सकते हो, बाकी ज़्यादा से ज़्यादा जो भी जितना भी हो सके TYR की टीम की तरफ से पिक करना चाहिए। तो वो कौन सा प्लेयर है और जो ALH के बारे में जो बता रहा हूँ वो भी कौन सी कौन सा प्लेयर है, तो सारी चीज़ हम लोग आगे डिस्कस जरूर करने वाले, देखने वाले, ठीक है। तो लेकिन उससे पहले आप लोग को एक काम करना पड़ेगा, मेरा यूट्यूब चैनल को जिसने अभी तक Subscribe नहीं किए हो, मतलब मेरे चैनल पे जो नए आए हो, आप लोग जरूर Subscribe करके रख दीजिए और Bell icon को जरूर प्रेस करके रख दीजिए। और उसके साथ साथ दोस्तों GL Master Telegram channel जो है ना, वो भी आप लोग ज्वाइन करके रख दीजिए, क्योंकि उधर ही मैं आपको जीएल टीम प्रोवाइड कर देता हूँ। लेकिन ज्वाइन करना किस प्रकार का, आप लोग जो मेरा video अभी देख रहे हो उसका टाइटल को आप लोग आप लोग क्लिक कीजिए, सीधा डिस्क्रिप्शन पर चले जाओगे, थोड़ा सा नीचे आके देखिएगा दो ब्लू कलर की लिंक दिया हुआ है, my Telegram channel link, my Telegram group link, दोनों का आप लोग क्लिक करके जरूर ज्वाइन हो जाइएगा। तो दोस्तों दोनों टीमों का लास्ट स्कोर कार्ड के ऊपर एक बार हम नजर डालेंगे, उससे हम लोगों को बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा पता चल जाएगा। लेकिन जो बैटिंग ऑर्डर है ना वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, लेकिन कंफर्म नहीं है। जो बैटिंग ऑर्डर देता है ना तो उधर से वो वही बैटिंग ऑर्डर से बैटिंग करने के लिए नहीं आता। लेकिन मतलब एक अंदाज़ा हम लोग लगा सकते हैं, दो से तीन प्लेयर ऐसे जो ओपनिंग में आ सकते हैं, दोनों तीनों के बीच में कोई दो प्लेयर, तो वो हम लोग जरूर डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों देर ना करते पहले स्कोर कार्ड के ऊपर नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों इधर से ALH last match KS के साथ खेल के आया है, तो ALH का देखिए स्कोर कार्ड इधर से ससंका दोस्तों इधर से उइदागामा एक रन बना के गया था। हसन आरिफ दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट तो जरूर है। उस्मान वाहिद विकेट कीपिंग सेक्शन से ये टीम के ना ये बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों, हर match में बीस पच्चीस रन तो t10 में तो बहुत शानदार स्कोर होता है, तो वो करके जा सक जाए जाता है, तो बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है। अली टांकी वाला पंद्रह रन, हमद जानू दोस्तों बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जाएगा, तो इसको तो हम लोग जरूर प्रेफर कर लेना चाहिए। तो इधर से बाकी और किसी ने कुछ खास इधर से नहीं है। तो बॉलिंग सेक्शन से हम लोग देख लेते क्या हुआ था, तो इधर से देख लेते हैं, जब केस ने चेस करने के लिए आया था तो एज घी वाला देखिए इसका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं है। रियाज शमशाद ठीक ठाक ऑप्शन है, लेकिन हमारे जांडू टीम का कैप्टन ये विकेट टेकर बॉलर है। जैन फकर दोस्तों एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकते हैं, एक विकेट लेके गया था। फजवान अशरफ दो ओवर चौदह रन देकर एक विकेट लेके गया था। तो दोस्तों अभी हम लोग TYR के साथ ए ई का ए ई सी का एक match हुआ तो उसका स्कोर कार्ड हम लोग देखेंगे। देखिए इधर से मोहम्मद उमर दोस्तों ओपनिंग में आया था, फ्लॉप गया था। आमिर जावेद 49 रन स्कोर करके गया था, तो ये ये प्लेयर बहुत ही ज़बरदस्त प्लेयर है। उसके अलावा कासिफ शरीफ दोस्तों दोनों match में ही फ्लॉप गया था, फिर से मतलब लास्ट फर्स्ट match में जो ये मतलब आया था इसको मैं ट्राई किया था, आप लोगों को याद था, कैप्टन किया था, लेकिन कुछ अच्छा नहीं कर पाया था क्योंकि लेकिन इसका रिकॉर्ड ना बहुत ही ज़बरदस्त रिकॉर्ड है दोस्तों, ठीक है। तो इस मैच में इसके ऊपर हम लोग को खासा ध्यान देना चाहिए क्योंकि यही हम लोग का ट्रम्प कार्ड पिक होगा। कौन दोस्तों, इधर से खसीब शरीफ जो है ना, खसीब शरीफ यही हम लोगों का ट्रम्प कार्ड पिक होने वाला है, ठीक है। दस परसेंट के आसपास सिलेक्शन है। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद आमीन दोस्तों ये कभी कभार ओपनिंग में आ जाता है, किसके साथ, आमिर जावेद के साथ, ठीक है। तो इस बार देखिए जैसे सेकंड डाउन थर्ड डाउन पर बैटिंग करने के लिए आया था, हसन संगीत एक रन बना के गया था, तो 88 रन स्कोर किया था। इधर से जब चेस करने के लिए आया था थोड़ा सा ये गड़बड़ कर दिया था, मतलब कुछ अच्छा नहीं कर पाया था क्योंकि जो टारगेट दिया था ना बहुत ही ज़्यादा कम था। इमरान अली एक ओवर डाला था 16 रन, जिस थोड़ा सा पिटाई पड़ गया था। नबील गफूर दोस्तों एक विकेट, अब्दुल्ला गुलाम एक विकेट, प्रवीण राजा गोपाल राव एक विकेट, खसीब शरीफ ने जीरो और हसन संगीत ने जीरो, ठीक है। तो दोस्तों ज़्यादा कुछ हम लोग नहीं देखेंगे, सीधा कॉम्बिनेशन के ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले फिर से आप लोगों को याद दिला देता हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जीएल मतलब Bell icon को प्रेस करके रख दीजिए। GL master Telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों इधर से देख लीजिए, TYR अगर टीम पहले बॉलिंग करेगा तब हम लोगों को किसको पिक करना चाहिए, ए नबील गफूर को हम लोगों को पिक कर लेना चाहिए। इसके लिए दोस्तों आई अहमद अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट जरूर है, इंटरनेशनल मैच में बहुत सारे मैचेस खेल के आया है। इसके अलावा दोस्तों इधर से और किसी ने, हाँ इधर से अभी कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो इधर से ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों इधर से के शरीफ को हम लोग फिर से ट्राई करेंगे। 11% के आसपास सिलेक्शन है, लेकिन ये हम लोगों का टीम ट्रम्प कार्ड पिक होने वाला मैं कह दिया हूँ video में शुरू में बता चुका हूँ। उसके अलावा दोस्तों इधर से बैटिंग सेक्शन से कोई और ऑलराउंडर नहीं है। हाँ ए गुलाम खान, ए गुलाम खान एक ठीक ठाक ऑप्शन है। और इसके बाद दोस्तों पी राजा गोपाल राव, ये दोनों प्लेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, विकेट टेकर बॉलर है। इसके अलावा दोस्तों ए गुलाम खान बैटिंग से भी आप लोगों को पॉइंट देके जाएगा अगर इसको मौका मिलेगा तो, ठीक है। बाकी दोस्तों बिलाल ताहिर अगर खेलेगा तो at any cost, last match नहीं खेला तो एट एनी कॉस्ट हम लोग को पिक कर लेना चाहिए। देखिए हर मैच में दोस्तों शानदार पॉइंट देके आया है, क्यों क्यों दिया है, क्योंकि दोस्तों ये इंटरनेशनल प्लेयर है, तो इसलिए इसको तो हम लोगों को आंख बंद कर पिक कर लेना चाहिए। लास्ट मैच नहीं खेला तो इसलिए हम लोग अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। बाकी ए जावेद को हम लोग बॉलिंग बैटिंग सेक्शन से पिक करेंगे। और दोस्तों अगर आप लोगों को लग रहा है कि TYR का थोड़ा वक्त मतलब बैटिंग मतलब विकेट गिरेगा तब आप लोग एम मोहम्मद मतलब मोहम्मद आमीन को आप लोग ट्राई कर सकते हो। तो अगर पहले बैटिंग करेगा तो हम लोग ट्राई करेंगे, ये बॉलिंग पहले कर रहा है ऐसे सोच के हम लोग टीम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं, तो इसलिए आमीन को अभी के लिए मैं छोड़ रहा हूँ। तो इधर से दोस्तों देखिए अभी के लिए कौन कितना बॉलर, गफूर शरीफ अगर पूरा ओवर डालेगा तो ठीक ठाक है, राजा गोपाल राव, गुलाम खान, ये चारों दोस्तों इधर से बॉलिंग ऑप्शन हम लोगों को हो गया है। अगर अभी तक दोस्तों और एक ऑप्शन हम लोगों के लिए है बॉलिंग सेक्शन से हम लोगों को लेना चाहिए, तो वो कौन है दोस्तों, अगर आई अहमद खेलेगा तो हम लोग देखेंगे, लेकिन लास्ट मैच नहीं खेला था। इसके जगह दोस्तों इमरान अली ने खेला था, लेकिन ये बॉलिंग किया था एक ओवर, लेकिन बहुत ही ज़्यादा पिटाई पड़ा था। तो देखना पड़ेगा इसके जगह कौन किसको मौका मिलता है। ये संगीत भी एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकता है। लास्ट मैच में कितना ओवर डाला था, हाँ एक ओवर भी पूरा नहीं किया था क्योंकि उससे पहले मैच जीत गया था ओपोनेंट टीम, तो इसलिए अभी के लिए छोड़ रहा हूँ। बाकी दोस्तों इधर से देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन से वाई उधर सॉरी you white को हम लोग जरूर पिक करेंगे, एक ठीक ठाक ऑप्शन है और ठीक ठाक प्लेयर है जो आई एल टीम की तरफ से हर रोज रन बना रहा है। इसके अलावा दोस्तों इधर से ए नौफर लास्ट मैच नहीं खेला था, अगर खेलेगा तो जरूर पिक कर लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना। इसके अलावा एच आरिफ को हम लोग इधर से पिक करने वाले हैं। इसके अलावा टी वाई आर का टीम की तरफ से बोलना भूल गया मैं, एम अहमद अगर खेलेगा तो इसको आप लोग जरूर पिक कर लीजिएगा, ठीक है। और एम भवा सर दोस्तों शायद इस इतना दिन से मैच में नहीं, मतलब मैं टी टेन मैच कवर कर रहा था लेकिन खेल रहा था, लेकिन मीत बाबा सर को शायद नहीं दिखा था, तो न्यूली ऐड हुआ है, तो अगर इसका मतलब खेलने का चांसेस हो सकता है, अगर खेलेगा तो हम लोगों को तो जरूर पिक कर लेना चाहिए, कर लेना चाहिए, क्योंकि टी ट्वेंटी जो इंटरनेशनल बहुत सारे मैचेस खेल के आया है। तो इधर से देखिए अभी भी चार ऑप्शन है, तो किसको पिक करे, तो सो, सोच लीजिए संगीत ही खेल रहा है, बॉलिंग कर रहा है, मतलब बाकी बॉलर नहीं खेल रहे, संगीत को पिक कर लेते। इधर से जंडू को हम लोग पिक करेंगे जो बैटिंग बॉलिंग दोनों से हम लोग को पॉइंट देके जाएगा ए एल टीम की तरफ से। बाकी इधर से और एक जो जे फकर, जे फकर को हम लोग को जरूर ट्राई कर लेना चाहिए। और इसके अलावा से एक ऑप्शन अभी भी बच रहा है, तो आप लोग चाहो तो देखिए इधर से छः प्लेयर हो गए टी वाई आर टीम की तरफ से और पाँच प्लेयर हुआ है दोस्तों इधर से A L H team, sorry चार प्लेयर है ए एल एच टीम की तरफ से हुआ है। तो इधर से अभी के लिए किसको ट्राई करना चाहिए देख लेते हैं एक बार। हाँ दोस्तों इधर से आर संजीवा अगर खेलेगा तो इसको भी आप लोग पिक कर ले, जरूर कर लेना। आ, उसके अलावा इधर से एक एक्स्ट्रा बॉलर नहीं बॉलर लेना चाहिए नहीं चाहिए, तो इधर से देख लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में भी कोई ऑप्शन नहीं है, तो अभी के लिए दोस्तों एम मोहम्मद को ही ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये ऑप्शन मतलब ये टीम कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो इधर से देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइस एक से पर सटीक अगर कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोगों को चाहिए है तो के सरेपी होने वाला है, लेकिन ये लास्ट दो मैच फ्लॉप गया था, लेकिन मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि इसका रिकॉर्ड बहुत ही ज़बरदस्त है। तो आप लोग एक दो टीम में ज़रूर मिनी जीएल पे और जीएल पे, खास करके जीएल पे कैप्टन जरूर ट्राई कर लीजिएगा। ग्यारह परसेंट के आसपास सिलेक्शन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अगर ज़बरदस्त पॉइंट दे के जाएगा तो आप लोगों का टीम वन साइडेड जाएगा, आप लोगों के पास कोई भी आसपास में नहीं रहेगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इधर से अब्दुल गुलाम खान एक ठीक ठाक ऑप्शन बन सकता है। पहले बैटिंग में आप लोग किसको दोगे, ये जावेद बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन होगा, मोहम्मद ऑप्शन अच्छा ऑप्शन होगा, ठीक है। इसके अलावा Nabeel Ghafoor wicket taker bowler है, हर कंडीशन में दोस्तों ये विकेट मतलब पिक कर लेता है। बाकी यही जंडू, एच आरिफ, ये भी दोनों प्लेयर भी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए शानदार ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। तो इधर से दोस्तों और कौन, हाँ दोस्तों अब तक तो यही है। और अगर ए एल एच मतलब टी वाई आर का टीम पहले बैटिंग करके यही कॉम्बिनेशन के ऊपर आप लोग जाओगे तब कैप्टन वाइस कैप्टन मैं बार बार कह रहा हूँ, ये जावेद को ट्राई कर सकते हो, मोहम्मद को ट्राई कर सकते हो, के शरीफ को ट्राई कर सकते हो, और इधर से बॉलिंग से इधर से ये तीनों प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई जरूर कर सकते हो अगर ए एल एच की टीम पहले बॉलिंग कर रहा है, ठीक है। बाकी यू वाई भी ठीक ठाक ऑप्शन बनेगा, कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन जरूर अच्छा ऑप्शन बनने वाला है। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को छोटा सा जानकारी दे पाया हूँ और आप लोग ये टीम कॉम्बिनेशन सेव करके रख दीजिए। आफ्टर लाइन अप आफ्टर टॉस हम लोग देखेंगे, अगर कोई नया प्लेयर खेलेगा वो अच्छा होगा तो किसी प्लेयर के ऊपर आप लोग एडजस्ट करके उसको पिक जरूर कर लेंगे। उसके बारे में आप अपडेट भी मैं टेलीग्राम चैनल पर जरूर शेयर कर दूंगा, तो आप लोग जरूर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रख दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो तो दोस्तों वीडियो को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिएगा और आप लोगों के दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए दोस्तों मिलता हूँ इस मैच के अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।